नमस्कार दोस्तों, मैं Priya easy cooking and more में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी कुछ दिनों पहले मैं अपने गांव गई थी, वहाँ मैंने एक नई चीज़ की चटनी खाई, करौंदे की चटनी। हाँ मेरे दोस्तों, ये करौंदा है। मुझे ये चटनी बहुत पसंद आई और मैंने सोचा मैं अपने दोस्तों से इसकी रेसिपी शेयर करूं। सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए बनाते हैं करौंदे की चटनी। करौंदे की चटनी बनाने के लिए मुख्य सामग्री चाहिए करौंदा, हरी मिर्च, लहसुन, पुदीने का पत्ता, नमक, सरसों का तेल और पानी। यहाँ पर मैंने करौंदे को बहुत अच्छे से पानी से साफ कर लिया है। अब इसे ऐसे चार टुकड़ों में काट लेंगे जिससे बीज आसानी से निकाला जा सके। जी हाँ, इसके बीच में बीज होता है जो अगर आपने चटनी में डाल दी तो चटनी कड़वी हो जाएगी, इसलिए बीज निकाल लेना है। मैंने यहाँ पर सारे करौंदे काट लिए हैं और बीज अलग कर दिया है। अब मिक्सी में करौंदा, छः सात हरी मिर्च, लहसुन की यहाँ पर मैंने बारह से तेरह कलियाँ ली है क्योंकि ये छोटे लहसुन है। अगर बड़े लहसुन है आपके पास तो आप सात आठ ही कलियाँ लें। पुदीने का पत्ता डाल दिया और नमक अपने स्वादानुसार डालेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। यहाँ पुदीने का चटनी पीसकर तैयार है। इसे एक छोटी कटोरी में डाल लेंगे और एक टेबलस्पून सरसों का तेल मिला देंगे। आप ये चटनी कचौड़ी के साथ, समोसे के साथ, पराठे के साथ या पकौड़े के साथ खा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और आपको ये रेसिपी भी बहुत पसंद आएगी। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल पर यूं ही बने रहिए, मैं नई नई रेसिपी लेकर आप सबके लिए जल्द से जल्द आऊँगी। नमस्कार।